ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
मैं हूं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. डायघर पुलिस ने चोरी के मामले में ग्यारह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से छत्तीस लाख सोलह हजार का सामान बरामद हुआ है, जिनमें मोबाइल, सोने के जेवर, कई इलेक्ट्रॉनिक सामान और दोपहिया वाहन और वाहनों के पार्ट भी बरामद किए गए हैं। दरअसल डायघर परिसरों में गोदामों में लगातार चोरी की घटनाएं सामने आ रही थीं। वहीं लोगों के साथ छीना झपटी और दोपहिया वाहनों की भी चोरी के मामले सामने आ रहे थे, जिसकी शिकायत डायघर पुलिस स्टेशन में लगातार दर्ज हो रही थी। जिसके बाद डायघर पुलिस ने एक बड़ा कदम उठाया और बढ़ते अपराधों पर अंकुश लगाने के लिए एक टीम का गठन किया, जिसके बाद पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली और चोरी करने वाली गिरोह का भंडाफोड़ हुआ। आरोपियों के नाम सैफ अली खर्डी गांव का रहने वाला है, फैजान खलीफा किस्मत कॉलोनी mumbra का रहने वाला है, फिरोज खान गोवेंडी बैगनवाड़ी का रहने वाला है, अफरोज खान उत्तर शिव का रहने वाला है, मोनू दिलीप ठाकुर डोंबिवली और चेतन मराठे डायघर गांव का रहने वाला है, प्रदुमन तिवारी डोंबिवली, धीरज पाल जयेश परमार डोंबिवली का रहने वाला है, सद्दाम शेख जुबली पार्क का रहने वाला है। तो वहीं एक आरोपी जो अभी नाबालिग है। इन ग्यारह आरोपियों को डायघर पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
पुलिस स्टेशन एरिया में पिछले दो तीन महीने से महंगी गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स चोरी के, वाहन चोरी के, इसके अलावा मोबाइल, लैपटॉप चोरी के गुने सामने आए थे। इनमें डायघर पुलिस स्टेशन के सीनियर इंस्पेक्टर श्री मालेकर साहब और उनकी team A P I Sarfare, P S I Rathod और सर टी बी की टीम, इन्होंने बहुत अच्छा डिटेक्शन किया है। जून महीने में खरडी गांव में एक गैरेज था, वहाँ पे मर्सिडीज, बी एम डब्ल्यू जैसी बड़ी गाड़ियाँ रिपेयरिंग के लिए आती थी। तो उस गाड़ी के स्पेयर पार्ट्स, हेडलाइट्स, जैसे वो गाड़ी को रिपेयर करने के लिए जो मशीन्स लगते हैं वो मशीन, इनकी चोरी सामने आई थी। वो गुना रजिस्टर हुआ था। दो दिन में टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे हमने सैफ अली यूसुफ अली सैयद ये आरोपी को गिरफ्तार किया और उसके पास से पंद्रह लाख में से साढ़े तेरह लाख का मुद्देमाल जो है जो है वो रिकवर किया है। इसके अलावा एक डंपर चोरी की घटना डायघर पुलिस स्टेशन के एरिया में घटी थी। उसका भी आरोपी फिरोज शमीम खान, इसको अरेस्ट करके उसके पास से बीस लाख का डंपर जो है वो रिकवर किया है। इसके अलावा
आरोपियों ने दो दर्जन से भी ज्यादा घटनाओं को अंजाम दिया है और पुलिस के सामने जुर्म भी कबूल किया है। इनके पास से दो मोटरसाइकिल, सोने के गहने, बड़ी संख्या में गाड़ियों के पार्ट बरामद की गई है, जिसकी कीमत छत्तीस लाख सोलह हजार रुपये बताई जा रही है। बहरहाल सभी आरोपियों को सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.